सिमटने लगा आकार, नक्सली कर रहे सरेंडर, खात्मे की कार्रवाई हुई तेज, बैकफुट पर नक्सलवाद, बस्तर की बदली तस्वीर, युवाओं को मिल रहा रोजगार। Chhattisgarh के खूबसूरत इलाकों में शुमार बस्तर क्षेत्र को नक्सलियों ने आतंकी गतिविधियों का अड्डा बना लिया था। यहाँ के जंगलों पर अपना सिक्का जमा लिया था। बम धमाकों और नक्सलियों की क्रूरता चरम पर पहुंच गई थी। बेकसूर लोगों को मौत की घाट उतार देना, सुरक्षा बलों के काफिले पर हमला करना आम सा हो गया था। नक्सलियों की लगातार बढ़ रही हिंसात्मक गतिविधियों पर विराम लगाने और उनके दायरे को समेटने का अभियान शुरू किया गया और उसका आकार सिमटता चला गया। 2024 में सुरक्षा बल और नक्सलियों के बीच अब तक इकहत्तर मुठभेड़ हो चुकी है। इन मुठभेड़ों में 123 नक्सली मारे जा चुके हैं। मारे गए नक्सलियों में कई बड़े लीडर भी शामिल हैं, जिन पर लाखों रुपए का इनाम घोषित किया गया था। तीन सौ निन्यानवे नक्सली हथियार डाल चुके हैं।
Chhattisgarh इस वक्त सबसे ज़्यादा चर्चित है अपने एंटी नक्सल ऑपरेशंस के कारण। Chhattisgarh में विष्णुदेव सर, साय सरकार बनने के बाद जनवरी से अब तक इकहत्तर पुलिस नक्सली एनकाउंटर्स हुए हैं, जिसमें 123 नक्सली मारे गए हैं। मतलब इतने शव बरामद हुए हैं। हो सकता है नक्सली ज़्यादा मारे गए हों, लेकिन पुलिस को जो शव मिले उसका आंकड़ा ये है। और सबसे बड़ी उपलब्धि ये भी है बस्तर पुलिस की कि तीन सौ निन्यानवे नक्सली मुख्य धारा में लौटने के लिए आत्मसमर्पण भी कर चुके हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूँ नारायणपुर जिले में, जो सबसे ज़्यादा माओवाद प्रभावित जिला माना जाता है। लगातार नारायणपुर में भी एनकाउंटर्स हो रहे हैं और नारायणपुर अबुझमाड़ के लिए भी बहुत फेमस है, क्योंकि अबुझमाड़ को नक्सलियों का बेस कैंप भी माना जाता है। एक ऐसा इलाका जो अभी तक बूझा ना गया हो, न केंद्र सरकार वहाँ सर्वे करा पाई, न राज्य सरकार को उस इलाके की बहुत ज़्यादा जानकारी है। ऐसे में नारायणपुर में एक बहुत ही यंग ऑफिसर को कमान मिली है जिले की, और बहुत अच्छे से वो यहाँ के ऑपरेशंस को अंजाम दे रहे हैं। प्रभात कुमार हमारे साथ हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
सबसे पहले तो मैं ये जानना चाह रही हूँ कि लगातार हम देख रहे हैं मुठभेड़ हो रही है नारायणपुर में और आपका इलाका भी बहुत डेंस फॉरेस्ट भी है, अबूझ इलाका है, अबूझ माड़ होने के कारण, और ऑपरेशंस यहाँ बहुत हो रहे हैं। तो क्या लग रहा है आपको, क्या करने वाले हैं आप और आगे, क्या चुनौतियाँ भी हैं आपकी?
हाँ, तो आपके पूरे सवाल में मैंने दो शब्द को पकड़ा, एक आपका इलाका और दूसरा अबूझ। तो पहले आपके इलाके पे मैं आता हूँ कि अभी बस्तर में नक्सलवाद के साथ जो पुलिस की लड़ाई या प्रशासन की लड़ाई चल रही है, ये इसने जुरिस्डिक्शन को ब्लर कर दिया है। अभी आ, सभी ज़िले, सभी फोर्सेस, सभी एलिट फोर्सेस, डीआरजी हो, एसटीएफ हो, जिला पुलिस हो, बस्तर फाइटर्स हो, सभी ज़िले और सभी फोर्सेस लड़ रही है और सभी साथ में लड़ रही है। तो अभी तीन दिन पहले गोबेल में ऑपरेशन हुआ। गोबेल में हमने छः नक्सलियों को मार गिराया, भीषण मुठभेड़ हुआ, हमारे तीन जवानों को गोलियां भी लगी, सभी सुरक्षित है। तो वहाँ पे चार ज़िले की डीआरजी गई थी, दांतेवाड़ा गई थी, कोंडागांव, जगदलपुर। तो एक पहला एस्पेक्ट था कि ये अब इलाके पे नक्सली इसका फ़ायदा उठाते थे कि एक ज़िले से दूसरे ज़िले में अपने आप को मजबूत करते थे, उसको हमने नकारा नकार दिया है। दूसरा आपने बताया अबुझ, तो माड़ अबुझ नाम के सामने अबुझ जरूर लगा है, लेकिन हमारी एलिट फोर्सेस के लिए, डीआरजी के लिए, सभी ज़िलों के डीआरजी के लिए, एसटीएफ के लिए माड़ अबुझ नहीं है अभी। हाँ, पिछले दो महीने की बात करूँ तो माड़ के उत्तरी कोने में कांकेर ने उनतीस नक्सलियों को मार गिराया गिराया। एक से डेढ़ महीने पहले माड़ के पश्चिमी कोने में महाराष्ट्र के बॉर्डर पे हमने दस नक्सलियों को, जिसमें एक एसजेडसीएम रैंक का नक्सली था, वहाँ मार गिराया। और पिछले पंद्रह दिनों में माड़ के ही दक्षिणी कोने में एक रेखावाया में और उसके पूर्वी कोने में, पूर्वी बस्तर में गोबेल में, तो चार दिशा, उत्तर में उनतीस, पश्चिम में दस, दक्षिण में सात और फिर अभी पूर्वी कोने में, तो हम माड़ के कोने कोने में नक्सलियों को धराशायी कर रहे हैं। सुरक्षा बलों के लिए माड़ अबुझ नहीं है। इसकी एक एक पहाड़, जंगल, नदी, गांव, जो कि भौगोलिक परिस्थिति है उसको हम समझते हैं, इसकी सांस्कृतिक परिस्थिति समझते हैं और इसकी यहाँ के आदिवासियों को समझते हैं और उसको अडॉप्ट करके हम नक्सलियों के साथ लड़ रहे हैं।
मैं आपकी बात से इत्तेफाक रखना चाहूँगी इस बारे में तो, क्योंकि मैं देख रही हूँ जिस इलाके में नक्सली बहुत बड़े बड़े एम्बुश लगा के छिहत्तर छिहत्तर जवानों को शहीद करते थे, लेकिन आज आप लोग उसी उसी इलाकों में उनको छका रहे हैं, ना केवल छका रहे हैं बल्कि उनको परास्त करने की भी कोशिश कर रहे हैं। सर, मैं ये जानना चाहती हूँ कि देखिए, हथियारों का बड़ा गहरा संबंध है नक्सलियों के साथ, और जब जब कोई मुठभेड़ होती है, शव मिलते हैं तो हथियार बरामद होते हैं। ये क्या डायनामिक्स, हथियार बंदूक का क्या डायनामिक्स है नक्सलियों के साथ, क्या लगता है आपको, क्यों?
तो नक्सलवाद, नक्सली और पुलिस या नक्सली या प्रशासन की लड़ाई, ये एक जो एकदम ये परसेप्शन है कि ये पुलिस और नक्सली के बीच बंदूक की लड़ाई है। बंदूक की लड़ाई नहीं है। नक्सलियों के पास बंदूक भले कभी-कभी पुलिस के साथ इस्तेमाल हो जाती है, पुलिस के लिए नहीं है। एक उदाहरण लूँ तो माड़ के एक गांव में जहाँ पे बीस घर हैं, एक नक्सली जो बंदूक लेके आता है, उस बंदूक के डर से बीस घर के पाँच पाँच सौ लोग आकर जमा होते हैं, अपनी आवाज़ नहीं उठाते हैं। नक्सली जो बोलता है उसे सुनते हैं, उसकी धमकियों से डरते हैं, उसे अपने थोड़े से चावल का हिस्सा देते हैं।
उस भीड़ को जो डर में वहाँ बैठी है उसको नक्सली बोलता है ये जन अदालत है, तो वो पूरे सौ लोग मानते हैं जन अदालत है। उसमें से बोलता है ये एक मुखबिर है, तो पूरे निन्यानवे लोग चुप हो जाते हैं क्योंकि उनके पास बंदूक है, उसको मार देते हैं उसी बंदूक के डर से। और उसी बंदूक के डर से बाकी नब्बे पंचानवे निन्यानवे लोगों को वो बोलते हैं अभी आप जाइए उस सड़क के किनारे बैठ जाइए, आपका बैठने को धरना बोला जाएगा और आपको विकास का विरोध करना है, आपको रोड का विरोध करना है, आपको बिजली का विरोध करना है, आपको टावर का विरोध करना है, आपको विकास की हर योजना का विरोध करना है। तो अगर हम इसके जड़ में जाएं तो उन्नीस सौ साठ सिक्सटी सेवन में नक्सलवाद आया इसलिए था क्योंकि विकास नहीं हुई थी, किसी जगह विकास कभी नहीं पहुंच पाई थी। आज नक्सलवाद अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मार रहा है, वो विचारधारा अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मार रही, उसी विकास को रोक रही है। तो नक्सली जो बंदूक लेकर रखे हैं, इस ये बंदूक गांव वालों को डराने के लिए, कुछ गांव वालों को मारने के लिए, डर बनाने के लिए और उनके ऊपर हावी होने के लिए रखे हैं। बाकी ये लड़ाई तो विकास और नक्सलवाद की है, या तो नक्सलवाद रहेगा या फिर विकास आएगी, और विकास को रोकने के लिए वो बंदूक लेकर बैठे हैं।
आप, आप जाते हैं ऑपरेशंस पे और एक पुलिस और पब्लिक के बीच में समन्वय बनाने का काम भी आप लोग कर रहे हैं। कभी कोई ऐसा अनुभव लोगों ने शेयर किया कि हम इस डर के कारण ही उनके साथ हैं, हम नहीं चाहते उनके साथ रहना?
तो आ, हम जो नए नए कैंप्स खोल रहे हैं, नई एरिया में जा रहे हैं, नए कैंप्स खोल के ऑपरेशन करने जा रहे हैं, तो आ, नक, जो गांव वाले हैं वो नक्सलियों के डर, वो, उनकी मतलब उन, उनकी मजबूरी ये है कि उनकी एक्सप्रेशन की आज़ादी नहीं रह नहीं रह गई है। पुलिस हर जगह प्रतिदिन नहीं पहुंच पा रही है। हम भविष्य में पहुंचेंगे, बहुत जल्दी पहुंचेंगे और लोगों को वो आज़ादी देंगे। अभी आज के दिन में न, वही गांव वाले चोरी छुप के हमें ये बताते हैं, सर आप जल्दी आइए, जल्दी कैंप खोलिए, इस एरिया को आज़ाद करिए ताकि हम भी खुलकर अपने आप को एक्सप्रेस कर पाएँ। आज के दिन में वो क्षेत्र जो आज़ाद है नक्सलवाद से, वो दांतेवाड़ा हो, सुकमा का पश्चिमी इलाका हो, वो जगदलपुर हो, वो कोंडागांव हो, वहाँ पर वहाँ के आदिवासी खुलकर बोल रहे हैं कि नक्सलवाद गलत है।
लोग कहते हैं कि एक विचारधारा है नक्सलवाद, नक्सलबाड़ी से शुरू हुआ, एक क्रांति थी और मजलूमों की आवाज़ थी, हाशिए पे पड़े हुए व्यक्ति के न्याय दिलाने का एक आंदोलन था। क्या लगता है आपको ऐसा कुछ सच में है?
तो 40-50 साल पहले कुछ कारणों से इस तो इसमें मैं दो बात बोलूँगा। ये विचारधारा कहाँ की है, विचारधारा को मानने वाले कौन है, प्रभावित किसको कर रहा है, तो और फिर विचारधारा आज है कि नहीं। पहले इस पे आते हैं, विचारधारा आज है कि नहीं। तो ये विचारधारा चाइना की, माओवाद, और बस्तर के संदर्भ में इसके सारे शीर्ष नेता बस्तर के बाहर के, पड़ोसी राज्यों के, तो बाहर की विचारधारा को बस्तर के बाहर के लोग आकर बस्तर के मासूम आदिवासियों पे थोप देते हैं। आज से पचास साल पहले ना तो यहाँ हिंसा थी, सब जगह सड़क थी, बहुत सारे जगह सड़क थी जो बंद हो गई। तो और इसको, इस विचारधारा को थोप कर आदिवासियों को आपस में लड़ाते हैं और उनको हानि होती है। तो इस परिप्रेक्ष्य में मैं ये बताना चाहूँगा कि ये जो विचारा विचारधारा थी वो आज आज का नक्सलवाद तीन चीज़ों पर टिका है।
ये वो शीर्ष नेता जो यहाँ के बाहर के हैं और जो इस फर्जी विचारधारा को अपना चालीस साल दे चुके हैं, उनका भी विश्वास डोल गया है इस विचारधारा में। उनकी जिद, ये पहली चीज़, जो सीनियर कैडर है, जो बाहर के हैं, उनकी जिद पे ये विचारधारा टिकी है। जो मिडिल कैडर है नक्सली के, जिनके पास बंदूक है, जो बंदूक चलाते हैं, उनके बंदूक के नशे पे ये विचारधारा टिकी है। और ये मैं बहुत ज़िम्मेदारी से बोल रहा हूँ, जो लोअर कैडर है और जो गाँव वाले हैं और जो मिलिशिया है, वो इस बंदूक के डर से, तो सीनियर कैडर की जिद, मिडिल कैडर के बंदूक का नशा और लोअर कैडर और गाँव वालों के और आदिवासियों के डर से ये विचारधारा टिकी हुई है। और हर चीज़ का एक चौथा पिलर होता है, तो चौथा पिलर ये है कि बाहर वालों का सपोर्ट, ओवरग्राउंड वर्कर, कुछ इंटेलिजेंसिया है, कुछ जर्नलिस्ट भी है, कुछ अकेडमिशियंस भी हैं, तो वो जो कि बाहर से सपोर्ट करते हैं, तो वो चौथा पिलर है, बहुत इंपॉर्टेंट पिलर है। लेकिन जिद, नशा और डर, इन तीन चीज़ों पे विचारधारा टिकी है। जो पुरानी विचारधारा अगर कभी कहीं रही भी होगी वैलिड, तो आज उससे विश्वास तो इनके खुद के शीर्ष नेताओं का उठ गया है। तभी तो कुछ लोगों ने आंध्रा और तेलंगाना में जाकर सरेंडर भी किया है।
तो हमारे साथ प्रभात कुमार जी थे जो एसपी नारायणपुर है, और मैं एक बात उनकी रेखांकित करना चाहती हूँ कि एंटी नक्सल ऑपरेशन को लेकर जो इतना हल्ला भारी रूप से मचता है, जिन्होंने बस्तर की भौगोलिक परिस्थितियों को नहीं देखा है, सांस्कृतिक सामाजिक परिस्थितियों को, आर्थिक परिस्थितियों को नहीं जानते हैं, वो शायद उन बातों पर विश्वास कर लेते हैं। लेकिन एक बहुत अच्छी बात उन्होंने रेखांकित की है कि एंटी नक्सल ऑपरेशन का असल मकसद है आम आदिवासी को, आम आदमी को एक्सप्रेशन की आज़ादी दिलवाना, जो वो भय के मारे, नक्सलियों के डर के मारे अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा है, अपनी दुख दर्द को भी वो शेयर नहीं कर पा रहा। और एक बात से मैं और मुझे लगता है कि मैं सहमत होंगी, हालांकि पत्रकारों को, पत्रकार आसानी से सहमत नहीं होते, लेकिन मेरा भी अनुभव इतने सालों का कि ये बात जो लास्ट में ख़त्म की एसपी साहब ने कि पत्रकार भी नहीं पहुंच पाते, स्पेसिफिक कुछ पत्रकारों को छोड़कर ग्राउंड जीरो में पहुंचना हर पत्रकार के लिए मुमकिन नहीं होता, क्योंकि वहाँ इतना लाइफ थ्रेट है, वहाँ का माहौल ऐसा बनाया जाता है, इतना डर पैदा किया जाता है कि वहाँ तक पहुँचना बहुत ही मुश्किल काम हो जाता है और सत्य को सामने लाना भी उतना ही मुश्किल साबित होता है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ बस्तर के एक नक्सल प्रभावित जिले नारायणपुर में, और आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे जो आपको लोग दिख रहे हैं यहाँ बैठे हुए, वो निर्दोष आदिवासी लोग हैं जिनने सबसे बड़ा खामियाजा नक्सलवाद का बस्तर में चुकाया है। क्योंकि नक्सलवाद जो है उसको दिल्ली में बैठे लोग बड़ा फैंसी करके दिखाते हैं, लेकिन असल में नक्सलवाद का जो दंश झेल रहे हैं वो हमारे आदिवासी भाई बहन ही झेल रहे हैं। हमारे साथ कुछ लोग हैं जो बता पाएँ अपने बातों को कि उनका दर्द क्या है। आपका क्या नाम है?
श्रीमती कविता नुरेटी।
कविता जी, कहाँ की रहने वाली हैं आप?
मैं कांकेर जिला की हूँ मैम, रावघाट की।
क्या
मतलब मेरा ससुराल रावघाट में है।
क्या हुआ आपके साथ? क्या नक्स, नक्सलियों के कारण क्या जीवन परेशानी आई? आज कहाँ आप लोग परेशान हो रहे हैं? आप कांकेर के रहने वाले हो, नारायणपुर में मुझसे बात कर रहे हो, थोड़ा सा बताइए अपने बारे में।
जी।
वो बता रहे हैं कि मेरे ससुराल वाले यानी कि मेरे सास लोग कि उनके घर को जला दिया गया। पूरा मतलब धान फान सब था, उसको जला के मतलब भगा दिए, ऐसे बोल के बोल रहे हैं। मेरा तो शादी यही नारायणपुर में हुआ मैम।
हमको यहाँ रह के खाने के लिए भी मुश्किल था। करीबन यहाँ नारायणपुर में आके ना नक्सली पीड़ित तरफ से मेरा हस्बैंड को अभी नौकरी मिला है तो खा रहे हैं। बस हमारी यही दरख्वास्त है सरकार से कि हमको सरकार तरफ से नक्सली पीड़ित हैं तो हमको कुछ न कुछ दिया जाए।
आपके साथ क्या घटना हुई, क्या नाम है आपका?
फूलवती मंडावी।
फूलवती जी, क्या हुआ आपके साथ?
मेरे पापा के साथ में।
हाँ, क्या हुआ?
वो पापा को ना मतलब मीटिंग हमेशा भी बुलाते थे, इसलिए ज़्यादा वो हो गए, तंग आ गए तो आ गए नारायणपुर में। नारायणपुर में आके यहाँ पे रिपोर्ट करवाए तो पापा को नौकरी मिला।
मेरा भाई गाड़ी चलाता था, जलेसर यादव था। वो ना नक्सली लोग बोले कि ये पुलिस नौकरी करता है बोल के घर में आके गोली बारूद चलाए, घर से निकाल दिए। एक बार नहीं दो बार हुआ, छोटे डोंगर बड़गांव की 2002 में।
आपको लगता है कि नक्सलवाद ठीक है, समर्थन करते हो क्या आप उसका?
नहीं नहीं कर नहीं।
ठीक नहीं लगता ना? तो सोचिए आप कितनी दुर्ह जिंदगी नक्सलवाद के कारण Chhattisgarh की, और ये तस्वीर आपको कोई नहीं दिखाएगा, लेकिन आज Bharat Express आपको ये तस्वीर दिखाने के लिए नारायणपुर पहुंचा है। और आप देखिए कि कितने सारे लोग हैं, बड़ी संख्या में लोग हैं जो यहाँ बैठे हुए हैं। ये सब वही लोग हैं जो कभी ना कभी नक्सलवाद के दंश का शिकार हुए हैं, जिन्होंने अपनों को खोया है, अपनी संपत्ति को खोया है, अपनी अस्मिता को खोया है, अपने मान सम्मान को खोया है और आज मजबूर होकर अपने घरों से कोसों दूर रहने को मजबूर हैं।
पिछले दो सालों में नक्सल प्रभावित बस्तर की ही तस्वीर नहीं बदली, बल्कि सुरक्षा बलों के अभियान ने नक्सलियों को हर क्षेत्र में बैकफुट पर ला दिया। इन सालों में नक्सल वारदातों में पाँच सौ पैंसठ घटना दर्ज है, जिनमें से 200 से ज्यादा मुठभेड़ शामिल है। नक्सलियों के हिंसात्मक कार्रवाई पर पूर्ण विराम लगाने के लिए प्रभावित क्षेत्रों में पुलिस कैंप स्थापित किए गए और इससे भी उस पर दबाव बढ़ा है और आत्मसमर्पण करने वाले नक्सलियों की तादाद लगातार बढ़ रही है।
कभी हम जवानों की लाशें गिनते थे इस बस्तर में, लेकिन आज लाशें गिनी जा रही हैं, पर नक्सलियों की लाशें गिनी जा रही हैं। तो Chhattisgarh पुलिस, खासतौर से बस्तर पुलिस ने एक नई और बहुत मजबूत रणनीति पे काम करना शुरू किया है। हमारे साथ इस वक्त बस्तर के आईजी पी सुंदरराज हैं। सर, सबसे पहले तो स्वागत है आपका Bharat Express में। सर, लगातार जनवरी से हम लोग देख रहे हैं, ये जो साल की शुरुआत हुई है आपकी, एक के बाद एक एनकाउंटर हो रहे हैं और पुलिस को एक रिमार्केबल सफलता मिल रही है। तो कुछ नया आप लोगों ने घेराबंदी की है नक्सलियों की, कुछ और आप लोगों ने, क्योंकि ये भौगोलिक स्थितियां भी बड़ी खतरनाक है Chhattisgarh की, तो इस बार ऐसा क्या हो गया कि पुलिस भारी पड़ रही सर नक्सलियों पे?
विगत कुछ महीनों में बस्तर संभाग के अंतर्गत माओवादियों के विरुद्ध में एक निर्णायक और एक अंतिम जो लड़ाई लड़ाई जा रहा है, इसमें अब तक विगत पाँच महीने में देखे जाए तो सुरक्षा बल के लिए काफ़ी एक अच्छा बढ़त प्राप्त हुआ है। इस अवधि में कुल 123 माओवादियों का डेड बॉडी विभिन्न मुठभेड़ के पश्चात रिकवर किए गए थे। उसके साथ साथ काफ़ी ग्रेडेड वेपन्स है एल एम जी से लेकर ए के फोर्टी सेवन, इंसास, एस एल आर इस प्रकार का ग्रेडेड वेपन्स भी काफ़ी बड़ी संख्या में रिकवर किए गए थे। जिस तरीके से सुरक्षा बल आपस में बेहतर तालमेल के साथ, बेहतर कोऑर्डिनेशन के साथ इंटर डिस्ट्रिक्ट यदि बॉर्डर इलाका में देखा जाएगा, साथ साथ इंटर स्टेट बॉर्डर है जैसे हमारा चार सीमावर्ती राज्य पड़ते हैं, तेलंगाना, आंध्रा, उड़ीसा और महाराष्ट्र, इन सभी राज्यों के पुलिस के साथ बेहतर तालमेल के साथ अभियान के काफ़ी अच्छा एक सकारात्मक परिणाम हमको देखने मिल रहा है। निश्चित रूप से आने वाला समय में और इस बढ़त को हम आगे ले जाएगा और नक्सल गतिविधि को समाप्त करके इलाके के लिए एक नया पहचान दिलाने में हमारा एक टारगेट है, उसमें हम निश्चित रूप से सफल होने का पूरा उम्मीद है।
सर, एक तरफ तो आप लोग लड़ रहे हैं नक्सल, जब युद्ध होता है, गोरिल्ला वॉर होता है बस्तर के जंगलों में, डेंस फॉरेस्ट है सर, नाले हैं, नदी है, भौगोलिक स्थितियां बहुत जटिल हैं, वहाँ आप लोग देश के लिए लड़ रहे हैं, लेकिन एक तरफ तथाकथित सामाजिक कार्यकर्ता मुठभेड़ों को फर्जी बताते हैं, अपोजिशन भी कई बार उसको फर्जी कह रहा होता है, तो उसका कुछ आप कहना चाहेंगे? क्या आपके मॉरल पे कोई उसका असर पड़ता है? आप लोग क्या मन में आता है एक पुलिस ऑफिसर होने के नाते?
जैसे बस्तर में स्थानीय पुलिस बल साथ साथ जो जितना भी केंद्रीय अर्धसैनिक बल इधर तैनात है, सब एक ट्रांसपेरेंट और एक प्रोफेशनल तरीके से अपना काम को करते हैं। सुरक्षा बल को जो एक मैंडेट है क्षेत्र में शांति व्यवस्था बना रखने का और जो प्रतिबंधित एवं गैरकानूनी माओवादी संगठन है उनके खिलाफ प्रभावी रूप से कार्रवाई करना है, लेकिन किसी प्रकार का जो एक्स्ट्रा जुडिशियल या कोई इलीगल तरीका अपनाने का कोई आवश्यकता है नहीं और इस प्रकार का कोई कार्रवाई में ना स्थानीय पुलिस इन्वॉल्व होते ना केंद्रीय अर्धसैनिक बल इधर तैनात हो उसका कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होते। लेकिन प्रतिबंधित एवं गैरकानूनी माओवादी संगठन के एक पुराना मोडस ऑपरेंडी है, कभी भी बैकफुट में रहते हैं। उस दौरान अपना कैडर को मनोबल को बढ़ाने के लिए उनकी एक इकोसिस्टम बना हुआ पहले से, उस इकोसिस्टम में जो भी व्यक्ति शामिल रहते हैं, उनके जो अर्बन सहयोगी रहते हैं, उनकी जो समर्थक रहते हैं, इंटेलेक्चुअल्स जो उनकी पक्ष लेकर जो हमेशा बात करते, इस टाइप का एक उनके एक इकोसिस्टम बना हुआ, उसी के माध्यम से सुरक्षा बल का क्रेडिबिलिटी के ऊपर एक प्रश्न चिन्ह लगाने का और सुरक्षा बल को मोरल डाउन करने का उनका प्रयास रहता है। लेकिन क्षेत्र की जनता माओवादी के इस प्रकार का हथकंडे को अभी तक देख लिया, जान लिया, समझ लिया, इसलिए माओवादी के इस प्रकार का प्रयास से बहुत ज़्यादा कोई असर नहीं पड़ता। उल्टा उनकी खात्मा के लिए काफ़ी एक बड़ा कारण भी यही बन सकता है, क्योंकि क्षेत्र की जनता बहुत नज़दीक से देख रहे हैं सुरक्षा बल किस तरीके से काम कर रहा है, किस परिस्थिति में काम कर रहा है, उनकी रक्षा के लिए अपना जान को जोखिम में डालकर जो कार्रवाई कर रहा है, इन सब परिस्थिति को स्थानीय जो जनता और स्थानीय जो व्यवस्था में जो लोग इन्वॉल्व है, सभी स्टेक होल्डर्स है, यदि स्थानीय जनप्रतिनिधि हो या स्थानीय मीडिया हो या जो भी व्यक्ति मतलब इन सब चीज़ को नज़दीक से देख रहा, सब जान रहा, समझ रहा, इसलिए माओवादी के इस प्रकार का जो प्रयास है कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उल्टा उनकी समाप्ति के लिए, खात्मा के लिए एक बहुत बड़ा कारण भी बनेगा।
सवाल सर, आपने इतनी अच्छी कनेक्टिविटी कर दी, पुलिस तो अपना काम कर ही रही है, लेकिन पुलिस ये भी काम कर रही है, कनेक्टिविटी बढ़ा रहे हैं, आपके जवान सड़कें भी बना दे रहे हैं, ब्रिजेस भी बनाने का काम कर रहे हैं ताकि बस्तर के लोगों तक एक सुविधा पहुंचे।
कैसा बस्तर होगा सर आने वाले समय में, आपको कोई उम्मीद है सर?
जैसा बस्तर क्षेत्र के जो पूर्व में एक पहचान बाहर का दुनिया में बन गए थे, जैसा कोई विस्फोट हो रहा है या कोई बड़ी वारदात में जो सुरक्षा बल का काफ़ी बड़ी संख्या में शहादत हो रहा है या निर्दोष ग्रामीण का नुकसान हो रहा है, इस टाइप का जो एक पूर्व में एक छवि बन गए थे, वो छवि को बदलने के लिए हम लगातार प्रयास करते रहते। तो उसमें कनेक्टिविटी काफ़ी एक बड़ी जो हमारा इम्पोर्टेंट एक एजेंडा में थे, क्योंकि तब तक अंदर के लोग बाहर के दुनिया से नहीं जुड़ेगा, साथ साथ जो बाहर के लोग अंदर जाकर बस्तर कैसा है क्या है वो देखेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, फिर उसके बाद बस्तर के बारे में एक नया पहचान, ये नया छवि बनने में दिक्कत होती है। इसलिए कनेक्टिविटी में देखा जाए तो सड़क पुल पुलिया के साथ साथ जैसा अभी एयर कनेक्टिविटी भी बस्तर में अभी हैदराबाद से लेकर जबलपुर, जबलपुर से Raipur और जबलपुर से जबलपुर होते हुए दिल्ली तक अभी कनेक्टिविटी बन जा रहा है, जिसके माध्यम से बाहर से काफ़ी बड़ी संख्या में पर्यटक लोग आ रहे हैं। और साथ साथ जो स्थानीय जो अंदर जो रोड और पुल पुलिया का कनेक्टिविटी बन रहा है, उससे बच्चे लोग का अपना शिक्षा के लिए ब्लॉक मुख्यालय, जिला मुख्यालय और बाहर भी जाने के लिए एक अवसर मिल रहा है। और जैसे मरीज बीमारी के इलाज के लिए, बेहतर इलाज के लिए जो नदी नाला पार कर कर पहले काफ़ी कठिनाई होना पड़ते, अभी पुल पुलिया बनने के कारण से इंद्रावती नदी के ऊपर चार बड़ी ब्रिजेस का काम हमने लिया, उसमें दो कंप्लीट हो गए, दो का काम अभी प्रगति पर है। उसी हिसाब से अंदर अंदर जैसा यदि उत्तर बस्तर डिवीजन इलाका में भी देखा जाए तो मतलब आपका कोटरी नदी के ऊपर और नीचे चिंतावा नदी के ऊपर ब्रिजेस वगैरह बनने के कारण से स्थानीय लोग के लिए काफ़ी सुविधा हो रहा है। तो जैसा लोकल रोजगार का भी एक अवसर प्रदाय हो रहा, जो लोकल इकोनॉमी में भी बूस्टअप हो रहा है। और इस प्रकार का मतलब जो कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स के कारण से क्षेत्र के जनता के जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन होने के साथ साथ पर्यटन में भी और अन्य जो लोकल इकोनॉमी में भी बूस्टअप हो रहा है।
Thank you sir. तो हमारे साथ थे बस्तर के आईजी पी सुंदरराज, जो प्रतिबद्ध हैं इस बात के लिए कि अब बस्तर के सुनहरे रंग पूरी दुनिया देखेगी और जो बस्तर आएंगे वो सुरक्षित रहेंगे, इस बात की भी गारंटी उनकी है, क्योंकि लगातार जिस तरह से नक्सलवाद के खात्मे के लिए उनकी टीम एक्शन ले रही है, एंटी नक्सल ऑपरेशंस चला रही है, आने वाला समय बताएगा कि किस तरह से बस्तर जो है वो बहुत सुरक्षित, सुंदर और सतरंगी नजर आएगा।
नक्सल प्रभावित इलाकों में से एक कांकेर में भी अब स्थिति सामान्य होती जा रही है। एक तरफ हार्डकोर नक्सलियों को खत्म किया जा रहा है, उसे आत्मसमर्पण करने को मजबूर किया जा रहा है, तो दूसरी तरफ नक्सल प्रभावित परिवारों को रोजगार मुहैया कराया जा रहा है और ये एक नए माहौल को कायम करने में अहम साबित हो रहा है।
एक तरफ तो बस्तर माओवाद का दंश झेल रहा है, लेकिन बस्तर की एक सुंदर तस्वीर भी है, क्योंकि बस्तर अब बदल रहा है। नक्सल प्रभावित क्षेत्रों के जो युवा हैं वो मुख्य धारा में आ रहे हैं, पुलिस ज्वाइन कर रहे हैं, देश की सेवा करना चाहते हैं। उनके मन में देशभक्ति का एक जज्बा है और देश के लिए वो अपना जीवन समर्पित करना चाहते हैं। तो एक बहुत ही सुंदर तस्वीर बस्तर की, जो शायद कभी कोई आपको नहीं दिखाएगा, लेकिन मैं आपको आज कांकेर में खड़े होकर ये तस्वीरें दिखा रही हूँ। बिल्कुल यंग देखिए आप, लड़के हैं, लड़कियाँ हैं जो देश सेवा के लिए आगे आए हैं, समाज की मुख्य धारा में रह के समाज के लिए, देश के लिए कुछ करने का उन, उनके मन में एक जोश है, जुनून है। कैसा बस्तर चाहिए अब अपन को? बस्तर में विकास हो, बस्तर में स्कूल हो, शिक्षा हो, बच्चे बस्तर के आगे बढ़ें, दुनिया देखें। आपके मन में भी ऐसा आता है?
जी। हम भी सोचते हैं कि बस्तर विकास हो, बच्चे आगे बढ़े, पढ़ाई करें, हर चीज़ की सुविधा हो।
कितनी सैलरी मिलेगी या कितनी सैलरी मिलती है आपको?
अभी तो मतलब ज़्यादा नहीं है, अभी ट्रेनिंग चल रहा है तो फिर भी अट्ठाईस हज़ार के आसपास मिल रहा है।
जी। हाँ, कितने बच्चे आपके?
दो बच्चे हैं।
उनको अच्छी शिक्षा दे रहे हो आप?
दे रही हूँ।
जी, किस क्लास में?
अब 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 हिम्मत आ रहा है मेरे को। मैं तो पहले बहुत टूट गई थी कि मैं अपने बच्चे का भविष्य कैसे बना पाऊँगी करके, क्योंकि हाथ खाली था और सहारा देने वाला तो चला गया।
हाँ। हम्म।
तो अब बाप और माँ बन के मेरे को ही पालना है बच्चे को। अभी हिम्मत आ रहा है कि मैं बच्चे को अच्छा भविष्य दे सकूँगी कर।
क्योंकि आप भी नक्सल हिंसा के शिकार हुए हो।
जी जी।
तो ये सारे लोग हैं, देखिए बस्तर के लोग अपने आप को बहुत अच्छे से एक्सप्रेस नहीं करते हैं, थोड़ा झिझकते हैं बात करने में, क्योंकि जिस दुनिया में हम लोग रहते हैं उस दुनिया से अभी बहुत कोसों दूर है बस्तर के युवा। लेकिन एक बात ज़रूर है कि उनके भी मन में कुछ सपने हैं, कुछ कर गुजरने की उनकी भी ख्वाहिश है, अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने समाज के लिए, अपने बस्तर के लिए, अपने देश के लिए। और कहीं ना कहीं अब उनके ख्वाबों को वो पंख मिलना शुरू हो गए हैं और आने वाला जो समय होगा, मुझे लगता है बस्तर का बहुत सुनहरा एक समय होगा। जिस तरह से बस्तर को लोग जानते थे केवल नक्सलवाद के नाम पे, अब एक नए बस्तर की तस्वीर भी देश और दुनिया को देखने को मिलेगी। कैमरामैन अशोक के साथ प्रियंका कौशल, Bharat Express, कांकेर।